फेर आशी रे मोदी फेर आशी फेर आशी रे मोदी फेर आशी ओतो चार सो सिटारे पार मोदी फेर आशी ओतो चार सो सिटारे पार मोदी फेर आशी ओतो चार सो सिटारे पार मोदी फेर आशी तो यह कभी कह रहा क्यों आएंगे मोदी जी दुबारा तो इसमें अई भाव है कि लोग कहते थे धारा 370 तो हटी नहीं सकती जमू कस्मीर विदान सभा का प्रस्ताव चाहिए वो है नहीं और वो हो भी नहीं सकता राश्पति का एक ओर्डर थी यह वो भी संभव नहीं है जमू कस्मीर के विदान सभा के प्रस्ताव के बिना लेकिन यह मोदी है मोदी है तो मोदी है तो और यह संभव क्यों हुआ पीडीपी की सरकार बनी समिजी लोगों न का यह पीडीपी से बीजेपी का समदोता यह क्या हुआ नरेंदर मोदी जी का मन में वो ही चल रहा था 370 मुझे समाप्त करनी है यह देश के साथ अन्याय है पीडीपी की सरकार चली नहीं और उसके बाद सरकार बनाने के लिए जो बात आई तो सरकार बणी नहीं बणी नहीं तो राश्पती साशन लागू हुआ लागू हुआ तो 6 महिने के बाद वो विदानसभा भी सर्ष्वेंट हो गए तो विदानसभा के पावर लेफटिन एन गवर्नर में आगे मनोशिना में तो मनोर्शिना का प्रस्ताव ही विदान सभा का प्रस्ताव हो गया राश्पती जी ने भी ओर्डर जारी कर दिया काम जो निए बैजी का को नियों स्यार साब बताओ तो ऐसा क्या हुआ कि चुटकी में वह 378 जो लोग कहते हैं हटी नहीं सकती इट इंपॉसिबल ऐसा बोलते थे पत्रकार अच्या पैंती से अटा रहे हो क्या हमें ध्यान अच्छी तरह से पांच अगस्त से पहले हैं तीन-चार अगस्त को हमारी ट्रेनिंग थी मैं संसिद्य काये मंत्री भी हूं तो प्रदान मंतरी जीर का सब को बुलाना तो मैंने का साथ 20-25 नइद सब को मुलाना मैंने जब कोई होस्पिटल में बोला गांकर अप तो निकाहीं करसी लेगे तो इंदा पड़ियों काम तो ब recommends है तो क्या क्या मोदी जीने थारा तीन सो सट्र थां तो चुटकी में हटा दी भारा सब चुटकी में हटा दी भारत खानी देख्या बाने धूल था चटा दी भारत खानी देख्या बाने ये क्या विश्य था जी मोदी जी से आने से पहले दो देशों को एक अधिकार प्राप था एक अमेरिका और एक इस्राइल वो घर में गुशके मार सकते थे दूसरे और भी बड़े देश थे रशिया भी था जर्मनी भी था फ्रांस भी था इंगलेंड भी था वो कहते थे वह क्या तो आमेरिका नहीं सुनता था उन्होंनों का अगर मेरे सात को छेट साट करेगा तो मैं उसके में गुषके मारूं इसराईल भी कहता था मेरे साथ किसी ने च्छीड़ की डैस अगर किसी ने आंत्रड़त फैलाया तो मैं उसके घर में खुषके मारूं दो देशों स्टेटस प्राव्प्त हाई वनछा मेरिका फ़टीजी का काल कंडाया थोड़ी चछेड़ खानी पाकिस्तान ने करने की सुरूप सुरुवात की तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सर्जी किल स्ट्राइक के माध्यम से और यह स्ट्राइक के माध्यम से पाकिस्तान के घर में घुश करके पाकिस्तान के आंतकवाडी अगद्दों को समाप्त किया ऐसा काम कभी कहता है कि मौदी जी फेर आसी है धारा तिन सो शतर थां तो चुटकी में हटा दी भारत खानी देख्या बाने धूल थां चटा दी बारत खानी देख्या बाने धूल थांसटा दी अब सारे देशने बेरो मोधी जी फेर आसी अब सारे देशने वेलो मुदी जी फिर आसी पिर आसी रे मुदी फिर आसी ओत चार सो सिटाँरे पार मुदी फेर आशी ओतो चार सो सी टारे पार मोदी फेर आशी चब मोदी जी फेर आई आई नहीं भाई जी भाई सा बताओ आई ना पूरा देश कह रहा है चारा देशन है